आज हम एक ऐसे नए एसेट क्लास के बारे में बात करेंगे जो इन दिनों काफ़ी चर्चा में है। कन्वेंशनल एसेट क्लास जैसे इक्विटी, कमोडिटीज, करेंसीज और दूसरे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के अलावा एक नया धूम मचाता हुआ हलचलों से भरा नए समय का एसेट क्लास CrypTocurrency. आज इससे जुड़ी सारे महत्वपूर्ण पहलुओं को, इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को डीमिस्टिफाई, डिकोड आसान भाषा में चर्चा करेंगे। दोस्तों, एक समय करेंसी का कोई ऑप्शन नहीं था। लोग आपस में चीजों की अदला बदली कर लेते थे, जैसे कैटल्स के बदले क्रॉप्स और दूसरे गुड्स एक्सचेंज कर लिया करते थे, और इस सिस्टम को बार्टर सिस्टम कहा जाता था। इस सिस्टम में बहुत सारी खामियां होने के कारण पूरा ट्रांजैक्शन सिस्टम इवॉल्व हुआ और हेवी मेटल जैसे गोल्ड, सिल्वर, कॉपर और दूसरे ब्रोंज वगैरह मेटल्स चलन में आए। पर समय के साथ इनके चलन में भी दिक्कतें आने लगी, जैसे इन्हें बहुत बड़े क्वांटिटी में एक जगह से दूसरी जगह आसानी से नहीं ले जाया जा सकता था। इन्हें समय रहते हुए छोटे यूनिट में बदलने में परेशानियां और दूसरे सिक्योरिटी सुरक्षा से जुड़े दिक्कतें। और फिर आया पेपर मनी, करेंसी नोट। इसके बाद आज का युग अब डिजिटल का है। CrypTocurrency इसी डिजिटल युग की करेंसी है। डिजिटल मीडियम के जरिए अगर हम ट्रांजैक्शन करते हैं तो हमें एक प्लेटफॉर्म को यूज करना पड़ता है। जैसे ऑनलाइन शॉपिंग करनी है तो बायर और सेलर्स एक प्लेटफॉर्म की मदद से किसी ट्रांजैक्शन को पूरा कर पाएंगे। प्लेटफॉर्म्स जैसे अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और दूसरे ऑनलाइन शॉपिंग साइट्स, और इस ट्रांजैक्शन में जो वैल्यू ट्रांसफर हो रही है या जो आप गुड्स के बदले में सेलर को पे कर रहे हैं, इसमें एक सेंट्रल अथॉरिटी इन्वॉल्व होती है। सेंट्रल अथॉरिटी का मतलब है बायर सेलर्स के बैंक्स, क्योंकि यहाँ ट्रांजैक्शन बायर सेलर्स के बैंक्स के रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करते हुए पूरा किया जाता है, तो बैंक सेंट्रल गवर्निंग अथॉरिटी की तरह काम करती है। ये ट्रांजैक्शन सेंट्रल अथॉरिटी पर डिपेंडेंट है। बैंक में कुछ टेक्निकल इश्यूज आ गए, बायर अपने मनी ट्रांसफर लिमिट को एक्सीड कर गया, बायर या सेलर के बैंक अकाउंट हैक हो गए। ऐसे सिचुएशंस में ट्रांजैक्शन को पूरा नहीं किया जा सकता। इस तरह बायर और सेलर पूरी तरह से अपने बैंक पर डिपेंडेंट है। माइक्रो लेवल पर इन सभी प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई किया गया और इन प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने के लिए वर्चुअल करेंसी एग्जिस्टेंस में आई। मैक्रो लेवल पर 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद, पर्टिकुलरली अमेरिका के हाउसिंग बबल बर्स्ट होने के बाद, बैंकिंग सेक्टर्स के बेल आउट के लिए जो स्कीम्स लाए गए उनसे इन्फ्लेशन पे काफी निगेटिव इंपैक्ट पड़ा and that created a lot of fuss. और इसके बाद डिसेंट्रलाइज्ड फाइनेंशियल सिस्टम की जरूरत को महसूस किया गया। डिजिटल करेंसी या वर्चुअल करेंसी का आइडिया कोई नया नहीं है। 1998 में कंप्यूटर इंजीनियर वेई दाई ने डिजिटल करेंसी से जुड़े कॉन्सेप्ट के पेपर पब्लिश किए थे। इनमें बी मनी को डिस्कस किया गया था। इसी साल 1998 में ही Blockchain के पायनियर निक ज़ैबो ने डिसेंट्रलाइज्ड डिजिटल करेंसी से जुड़े पेपर्स को पब्लिश किया, जिसे बिट गोल्ड का नाम दिया गया। वैसे तो ऑफिशियली इन दोनों कॉन्सेप्ट में कुछ काम नहीं किए गए, पर ये Cryptocurrency के किंग BITCOIN के लिए सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन रहा। Year 2008, Satoshi Nakamoto, whose true identity still remains a mystery, ने व्हाइट पेपर पब्लिश किया था जिसका टाइटल था BITCOIN और peer to peer electronic cash system, जिसमें Blockchain नेटवर्क के फंक्शनैलिटी को डिस्कस किया गया था। 2009 सतोशी नाकामोटो ने BITCOIN नेटवर्क पर पहला ब्लॉक माइन किया था और इस तरह Blockchain टेक्नोलॉजी की शुरुआत हुई। BITCOIN नेटवर्क के पहले ब्लॉक को जेनेसिस ब्लॉक के नाम से जाना जाता है। BITCOIN से पहली खरीदारी 2010 में लैस्लो हेनिज नाम के व्यक्ति के द्वारा किया गया था, जिसने पापा जोन्स के पिज्जा के दो स्लाइस के दस हजार बिटकॉइंस अदा किए थे। यह तारीख 22 मई थी, इसलिए इसे BITCOIN पिज्जा डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। पहली Cryptocurrency bitcoin के आने के बाद इनकी ट्रेड कैसे की जाए, ये और इससे जुड़े दूसरे सवालों का हल ढूंढ निकाला गया और 2010 में बिटकॉइन डॉट कॉम के नाम से पहला Cryptocurrency exchange एग्जिस्टेंस में आया। ये एक्सचेंज आज के तारीख में डिफंक्ट इन ऑपरेशनल है। इसी साल जुलाई के महीने में crypto dedicated exchange Mount Gox को भी लॉन्च किया गया था। जून 2011 में माउंट गॉक्स को पहली बार हैक किया गया था। 2000 बिटकॉइंस की चोरी की गई थी। उस समय इनका वैल्यू अराउंड थर्टी थाउजेंड डॉलर्स था। 2013 तक माउंट गॉक्स सबसे बड़ा Cryptocurrency exchange बन गया था। उस समय अपने पीक पर सारे बिटकॉइंस के 70% ट्रांजैक्शंस को हैंडल कर रहा था। अनफॉर्चुनेटली इन 2014 माउंट गॉक्स एक मेजर Crypto exchange हैक का शिकार बना, जिसमें एट लाख फिफ्टी थाउज़ेंड बिटकॉइंस चोरी हो गए। ये बिटकॉइन के हिस्ट्री में सबसे बड़ी चोरी है, जिसका वैल्यू उस समय 4.6 बिलियन डॉलर्स आंका गया। करंट डेट में वैल्यू अराउंड 9.5 बिलियन डॉलर्स है। और इस इंसिडेंट के बाद बिटकॉइन के प्राइस में 50 परसेंट की गिरावट दर्ज की गई। Cryptocurrency exchange छोटे मोटे हैक के शिकार बनते रहे, पर इस इंटेंसिटी के हैक को फिर नहीं दोहराया गया। अभी तक ये सारी बातें हुई Cryptocurrency और इसके ब्रीफ हिस्ट्री के बारे में। अब हम बिटकॉइन के ट्रांजैक्शन और इससे जुड़ी रोबस्ट टेक्नोलॉजी Blockchain के बारे में डिस्कस करेंगे। So let's keep the ball rolling. What is cryptocurrency? A cryptocurrency is an encrypted data string that denotes a unit of currency. It's monitored and organized by a peer-to-peer network called a blockchain, which also serves as a secure ledger of transactions. ये सारी बातें हुई डेफिनेशंस की। अब हम बात करेंगे Blockchain जैसे टेक्नोलॉजी को हम कैसे प्रैक्टिकल यूज में लाते हैं। जैसे हमें कन्वेंशनल ट्रांजैक्शन के लिए बैंक अकाउंट क्रिएट करना होता है, ठीक इसी तरह बिटकॉइन में ट्रांजैक्शन करने के लिए कुछ प्री रिक्वेस्ट्स, प्री कंडीशंस पूरे करने होते हैं। सबसे पहले हमें बिटकॉइन वॉलेट क्रिएट करना होता है। इंडिया में हाल के दिनों में बहुत सारे popular crypto currency wallet service provider successfully अपने काम को स्केल अप कर रहे हैं। इसके साथ हम Cryptocurrency exchange में अपना वॉलेट क्रिएट कर सकते हैं। हर एक वॉलेट के साथ एक एड्रेस जनरेट होता है जो आपके बैंक अकाउंट के समान होता है। Cryptocurrency exchange एक ब्रोकर के समान काम करता है, जिसके मदद से आप अपने रियल मनी, रुपए, डॉलर्स, बांग्ला टाका को Cryptocurrency में कन्वर्ट कर सकते हैं। crypto वॉलेट के मदद से आप बिटकॉइन, ईथर और दूसरे क्रिप्टोज को स्टोर, रिट्रीव यानी जमा और निकासी कर सकते हैं। अब बिटकॉइन ट्रांजैक्शन के प्रोसेस के बारे में बात कर लें। जैसे एबी को एक्स वाई तक बिटकॉइंस भेजने हैं तो वॉलेट एड्रेस पर भेजने होंगे। हर एक बिटकॉइन नेटवर्क यूजर के लिए वॉलेट के साथ क्रिप्टोग्राफिक की पेयर, पब्लिक की और प्राइवेट की जनरेट किए जाते हैं, जो एक तरह से ईमेल एड्रेस और पासवर्ड की तरह होते हैं। जब आप ट्रांजैक्शन करते हो या बिटकॉइन भेजते हो तो उस ट्रांजैक्शन के साथ डिजिटल सिग्नेचर जनरेट होती है और इस डिजिटल सिग्नेचर के मदद से नोड्स उस ट्रांजैक्शन को वेरीफाई करते हैं। अब ये नोड्स क्या है? बिटकॉइन नेटवर्क Blockchain से जुड़े पार्टिसिपेंट्स को नोड्स कहते हैं। ट्रेडिशनल ट्रांजैक्शन प्रोसेस के जरिए जब आप किसी को चेक इश्यू करते हैं तो बैंक इस बात का वेरिफिकेशन करती है कि आपका उस पे सिग्नेचर है या नहीं और आपके बैंक अकाउंट में चेक पर मेंशन अमाउंट का बैलेंस है या नहीं।
इसी तरह आप किसी को बिटकॉइंस भेजते हो तो नोड्स आपके डिजिटल सिग्नेचर के मदद से वेरीफाई करते हैं कि जितने बिटकॉइंस आपने भेजे हैं, उतने बिटकॉइंस आपके पास है या नहीं। साथ ही साथ बिटकॉइंस के प्राइवेट कीज आपके पास है या नहीं और दूसरी ज़रूरी डिटेल्स वेरीफाई करते हैं। बिटकॉइन में जो टेक्नोलॉजी यूज़ होती है, उसे Blockchain कहते हैं। Blockchain It's a decentralized processing and recording system and can be more secure than traditional payment system. In other words, serve as a secure ledger of transaction. और भी आसान शब्दों में कहें तो Blockchain का मतलब पब्लिक लेजर होता है। जैसे कोई बिजनेसमैन अपने बिज़नेस का हिसाब किताब अपने बही खाता में रखता है, वैसे ही बिटकॉइन के जितने भी ट्रांजैक्शंस होते हैं, उसके हिसाब किताब Blockchain में होते हैं। Blockchain में नए ट्रांजैक्शंस को ऐड करने का काम माइनर्स करते हैं। अब ये माइनर्स यहाँ क्या करने लगे? कन्वेंशनल माइनिंग में जैसे कोल और डायमंड माइनिंग में लेवल ऑफ़ डिफिकल्टी बढ़ती जाती है और इनके अलग अलग ब्लॉक्स आइडेंटिफाई कर बाहर निकाले जाते हैं, वैसे ही बिटकॉइन के माइनिंग में लेवल ऑफ़ डिफिकल्टी बढ़ती जाती है और नए नए ब्लॉक्स ऐड किए जाते हैं। बिटकॉइन माइनर्स को बिटकॉइन ढूंढकर निकालने नहीं होते, बल्कि उनका काम पब्लिक लेजर को मेंटेन करना होता है। अपने सर्विस के बदले में माइनर्स को रिवॉर्ड में 6.25 बिटकॉइंस मिलते हैं। जो बिटकॉइंस माइनर्स को रिवॉर्ड में मिलते हैं, वो नए बिटकॉइंस होते हैं, जो सिस्टम में पहली बार जनरेट हुए होते हैं। जो भी बिटकॉइंस मार्केट में आते हैं, वो माइनर्स के ज़रिए ही आते हैं। नए बिटकॉइंस सिस्टम में आने का यही एक तरीका है। फ़ाइल में जैसे हम डॉक्यूमेंट्स को रखते हैं, वैसे ही बिटकॉइन ट्रांजैक्शंस को ब्लॉक में रखा जाता है। जब कोई फ़ाइल डॉक्यूमेंट से भर जाती है, तब नए डॉक्यूमेंट्स दूसरे फ़ाइल में रखे जाते हैं। इसी तरह बिटकॉइंस के सारे ट्रांजैक्शंस को एक ब्लॉक में नहीं रख सकते हैं। अभी बिटकॉइन के एक ब्लॉक की साइज़ एक एमबी है, इसलिए एक ब्लॉक में कुछ लिमिटेड ट्रांजैक्शंस के रिकॉर्ड ही रखे जाते हैं। और जब कोई ब्लॉक ट्रांजैक्शन से भर जाता है तो दूसरे ट्रांजैक्शंस को नए ब्लॉक्स में रखा जाता है। हर ब्लॉक में उसके पहले वाले ब्लॉक का रेफरेंस होता है और जो नया ब्लॉक बनता है, उनका रेफरेंस नए ब्लॉक में यूज़ किया जाता है। इस तरह ब्लॉक्स की एक चेन बन जाती है, इसलिए इसे Blockchain कहते हैं। ट्रांजैक्शंस को ब्लॉक में ऐड करने के बाद माइनर्स को ब्लॉक सिक्योर करना होता है ताकि बाद में कोई भी उस ट्रांजैक्शन को मैनिपुलेट ना कर सके, यानी दूसरे शब्दों में उसके साथ छेड़छाड़ ना कर सके। ब्लॉक को सिक्योर करने के लिए माइनर्स को माइनिंग के सॉफ्टवेयर के मदद से एक क्रिप्टोग्राफिक पजल सॉल्व करना होता है और एक अप्रोप्रिएट हैश कोड ब्लॉक के लिए जनरेट करना पड़ता है। ये cryptographic puzzle proof of work POW term से जाना जाता है। पजल सॉल्व करने के बाद वो ब्लॉक बिटकॉइन नेटवर्क में पब्लिश हो जाता है, जहाँ पर नोड्स उस ब्लॉक को वेरीफाई करते हैं और फिर नोड्स के आपस के कंसेंसस के बाद उस ब्लॉक को Blockchain में ऐड कर दिया जाता है। जो माइनर सक्सेसफुली पजल सॉल्व करता है, उसे 6.25 बिटकॉइंस और ट्रांजैक्शन फी रिवॉर्ड के फॉर्म में मिलता है। हर चार साल में रिवॉर्ड में मिलने वाली बिटकॉइंस की संख्या आधी हो जाती है। बिटकॉइन के इनिशियल ईयर में एक ब्लॉक माइन करने पर माइनर को 50 बिटकॉइंस मिला करते थे। इस सारे प्रोसेस को हाल्विंग ऑफ बिटकॉइंस कहते हैं। Blockchain, क्रिप्टोग्राफी, डिजिटल सिग्नेचर, ये सारे कंपोनेंट्स मिलकर बिटकॉइन को सिक्योर बनाती हैं। According to halving of Bitcoin, the final Bitcoin will be minted in the year of 2140. The smallest unit of Bitcoin is called Satoshi. जैसे स्टॉक्स के प्राइस कंपनीज के फंडामेंटल्स, परफॉर्मेंस और बिजनेस के आउटलुक पर डिपेंड करते हैं। CRYPTO के लिए ऐसा कुछ भी नहीं कह सकते। बिटकॉइन के केस में सप्लाई के फिगर्स प्री डिटरमाइंड है और इथेरियम के प्लेटफॉर्म पर ऐसी कोई लिमिटेशंस नहीं है, अनलिमिटेड सप्लाई है। कुछ केसेस में सप्लाई से रिलेटेड डिसीजंस प्रोजेक्ट के इंचार्ज टोकन्स के कितने सप्लाई रिलीज करने हैं और कितने बर्न, उनके अपने लिए हुए डिसीजंस होते हैं। इसके अलावा क्रिप्टोज के वैल्यू उनके कोड कैसे लिखे गए हैं इन पर भी डिपेंड करता है। बेंगलुरु बेस्ड स्टार्टअप पॉलीगॉन ने काफी फ्रूटफुल इनिशिएटिव्स लिए हैं। पॉलीगॉन यूजर्स को प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती है जिसमें इथेरियम के Blockchain के अराउंड एप्लीकेशंस बिल्ड किए जा सकते हैं। इन सभी के अलावा कन्वेंशनल और CRYPTO बैंकिंग के बीच ब्रिज पुल बनाने की कोशिश की गई है। काशा डिसेंट्रलाइज फाइनेंसिंग सिस्टम को सपोर्ट करने वाली डीएफआई फाइनेंसिंग कंपनी और United Jaipur based multi state cooperative society United tie up कर वर्ल्ड की फर्स्ट CRYPTO बैंक यूनिकास को एस्टैब्लिश किया है। अभी इनके तीन ब्रांचेस जयपुर, दिल्ली और गुजरात में है। एक्सपर्ट्स का ऐसा मानना है कि बिटकॉइन और दूसरे CRYPTO नेटवर्क के लिए यूज होने वाले रोबस्ट टेक्नोलॉजी Blockchain दूसरे फील्ड में अप्लाई कर इफेक्टिव रिजल्ट्स लिए जा सकते हैं। एक्सपर्ट्स का साथ में ये भी मानना है कि Blockchain अपने नैसेंट स्टेज पे है, लाइक 1990s के इंटरनेट वाले स्टेज पे, पर इससे जुड़े अपॉर्चुनिटीज काफी हैं। CRYPTO वर्ल्ड को इंडिया के पर्सपेक्टिव में देखें तो 2018 के आरबीआई के BAN, फिर 2020 में सुप्रीम कोर्ट का BAN अपलिफ्ट कर लेना और फिर पिछले कुछ महीनों और दिनों में आरबीआई और सेंट्रल गवर्नमेंट के इससे रिलेटेड स्टेटमेंट आउटलुक को देखें तो हमें दिखता है कि इंडियन CRYPTO वर्ल्ड का फ्यूचर अभी भी इनडिसाइसिव स्टेट अधर में लटका हुआ मालूम होता है। Whether India will become crypto friendly geography और not, only time will tell. इन सभी बातों के बावजूद क्रेपको और rating agency for digital currencies and businesses, इनका कहना है कि इंडिया में CRYPTO रिलेटेड बिजनेसेस का value around 10 to 13 billion dollars का है और इससे अराउंड 20,000 एम्प्लॉयमेंट के अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हुए हैं। पिछले कुछ दिनों में ब्लैंकेट BAN की बातें फिर से चर्चा में आने लगी है। साथ ही साथ कुछ अनऑफिशियल सोर्स इन सभी बातों से मना कर रहे हैं। आने वाले पार्लियामेंट के विंटर सेशन में इससे रिलेटेड बिल के टेबल होने के बाद इस फॉगी साइड के क्लियर होने की उम्मीद की जा सकती है।